नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास oppo k10 5g है या कोई भी फ़ोन है जिसमें आपको एंड्रॉयड 12 और कलर OS 12.1 मिला है, तो यहाँ पे आपको अगर battery drain की प्रॉब्लम आ रही है तो इसको आप कैसे फिक्स कर सकते हैं और battery इशू वगैरह, ये सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी आपके फ़ोन में ब्लोटवेयर्स हैं, जैसे कि आपका डेली हंट हो गया, इसको आप यहाँ पे ऐप इन्फो पे जाके इसको अनइंस्टॉल कर दो। तो ये मैं अनइंस्टॉल इसलिए करवा रही हूँ कि जो एप्लीकेशन आप यूज़ नहीं करते हो, बहुत रेयर चांस होते हैं यूज़ करने के, उसको आपको अपने फ़ोन में नहीं रखना चाहिए क्योंकि वो भी battery drain करते हैं, battery का कंजप्शन करते हैं, रैम वगैरह का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बारी बारी से ये सारे अनइंस्टॉल कर दूँगी। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ऐसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे चले जाएंगे आप फ़ोन मैनेजर पे। फ़ोन मैनेजर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको एक बार आ, इस पे क्लिक करना है, स्टोरेज पे क्लीन अप पे क्लिक करना है, इसको क्लिक कर देंगे और इसके बाद यहाँ पे बैक करके वायरस स्कैन कर लेंगे और यहाँ पे इस पे क्लिक कर लेंगे। आपके फ़ोन में कोई भी वायरस वगैरह होगा तो वो स्कैन करके फिक्स कर देगा। वेट कर लेंगे। तो यहाँ पे इस टाइप से आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐप मैनेजमेंट पे जाके वही सेम चीज़ जो मैंने आपको बोला था कि आपको अनयूज्ड ऐप अनइंस्टॉल कर लेने हैं। और यहाँ पे ये लॉक है, इस वजह से अनइंस्टॉल नहीं हो पाएगा, तो पहले मैं इसको अनलॉक करके इंस्टॉल पे क्लिक कर लूँगी, अनइंस्टॉल पे सॉरी। इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेना है और यहाँ पे टूल्स का ऑप्शन आ, आ जाएगा, तो टूल्स में आपको और भी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। और फाइनली हम इसको बैक कर लेंगे और चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको battery की तरफ चलना है। तो battery की तरफ जाने से पहले मैं ऐप्स पे जाऊँगी। ऐप्स पे जाने के बाद यहाँ पे ऐप लॉन्च का ऑप्शन है, ऐप लॉन्च पे जाऊँगी। तो यहाँ पे बैकग्राउंड में ये एप्लीकेशंस इतनी हैं जो ऑटोमेटिकली रन करती हैं बिना आपके परमिशन के, तो मैं यहाँ पे इसको बंद कर दूंगी क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं बनता है कि ये बैकग्राउंड में मेरे बिना परमिशन के रन करे। तो ऐसे स्क्रॉल करके देख लेंगे, ये सारी बंद है तो बैक कर लेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे आपको बैक चले जाना है और आप चले जाएंगे फाइनली battery पे। तो battery पे जाने के बाद यहाँ पे चार एप्लीकेशंस ऐसी हैं जो आपको रेकमेंड कर रहा है ऑप्टिमाइज़ के लिए। तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे।
और सेव पावर पे क्लिक करेंगे और टर्न ऑन लोकेशन, ठीक है। और अब यहाँ से वापस से ही battery पे चले जाएंगे और यहाँ पे अभी भी दो रह गया है तो इसको भी ऑप्टिमाइज़ कर लेंगे, इसको भी ऑप्टिमाइज़ कर लेंगे। तो ये डार्क मोड में करने के लिए इसलिए बोल रहा है क्योंकि यहाँ पे जो लाइट मोड होता है वो आपकी battery का कंजप्शन ज़्यादा करता है, तो इसको आप डार्क मोड में यूज़ करेंगे तो आपकी battery का कंजप्शन कम होगा। इसके बाद कंप्लीट पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो अभी मैं इसको लाइट मोड में कर देती हूँ क्योंकि मुझे वीडियो बनानी है। इतना करने के बाद इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे पावर सेविंग मोड आ जाता है, तो पावर सेविंग मोड आप यूज़ करेंगे तो एक दिन और आपका एक्स्ट्रा बढ़ जाता है चार्जिंग के लिए, और इसको ऑन करके यूज़ कर सकते हैं। ये तब ऑन करना है जब आप आउट ऑफ स्टेशन गए हैं जहाँ चार्जिंग पॉइंट नहीं है तब, ठीक है। और टर्न ऑफ ऑटोमेटिकली, जब ये नाइन्टी परसेंट चार्ज हो जाएगा तो ये पावर सेविंग मोड आपका हट जाएगा, इसको ऑन रहने देंगे और ये वाला ऑप्शन ऑन कर लेंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे और super power saving mode on करेंगे तो यहाँ पे एक दिन सत्रह घंटे इक्कीस मिनट एक्स्ट्रा चलेगी आपकी battery. ये सुपर पावर सेविंग मोड है। एडवांस सेटिंग पे जाएंगे तो एडवांस सेटिंग पे हाई परफॉर्मेंस मोड आप तब कर सकते हैं जब आप यहाँ पे, अ, गेम वगैरह प्ले कर रहे हैं, तो यहाँ पे हाई परफॉर्म, परफॉर्मेंस लगता है आपकी battery का, तो इसको आप बंद करके रखेंगे। ऑप्टिमाइज battery यूज़ पे क्लिक करेंगे और इसको सब पे आप ऑटो ऑप्टिमाइज क्लिक कर देंगे। यहाँ पे सारी एप्लीकेशन पे ऑटो ऑप्टिमाइज क्लिक कर लेना है, नीचे तक आप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे स्लीप स्टैंड बाय ऑप्टिमाइज ये ऑन रखना है ताकि जब आप अपने फ़ोन का यूज़ बंद कर देते हैं तो ये ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज हो जाए नाइट में। और नाइट चार्जिंग ऑप्टिमाइज भी आपको ऑन रखना है, ये ओवर चार्जिंग से आपके फ़ोन को बचाता है। तो इतनी सेटिंग आप कर लीजिएगा तो यहाँ पे आप अपनी battery की हेल्थ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।